नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं science के टॉप क्वेश्चंस जो आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और आने वाले एग्जाम में भी फुल चांसेस हैं ये क्वेश्चंस आने के। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें और अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने कितना स्कोर गेन किया। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी असंक्रामक प्रवृत्ति की है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर डी कर्क रोग इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाला जाता है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो वाष्पोत्सर्जन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third में आपसे पूछा गया है वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब किसमें बनता है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो समतल दर्पण इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ क्या कहलाते हैं? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर डी अमोनिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Question number five में आपसे पूछा गया है वास्तविक वस्तु हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण कौन है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो समतल और उत्तल दर्पण ये हमेशा वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाले दर्पण होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे क्या पूछा गया है, उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? बताइए क्या राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो हाइपरटेंशन इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्ट्ज है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति जो होती है वह ऑप्शन नंबर ए उल्टी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. Question number nine में आपसे पूछा गया है निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? बताइए।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो प्रकाश संश्लेषी अंगक आपका पत्तियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन क्या पूछा गया है। दोस्तों टेंथ नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वस्तु से छोटा प्रतिबिंब किसमें बनता है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो वस्तु से छोटा प्रतिबिंब उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण पर बनता है। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा गया है आपसे निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारी टीबी और निमोनिया दोनों हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बी और सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछा गया है आपसे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा गया है भारत के परावर् प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार इनमें से क्या सही होगा। बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirteen. Question number thirteen में आपसे पूछा गया है मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या होता है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या होगा। तो मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग आपका फेफड़े कहलाएंगे। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये रहा स्क्रीन पर। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा कैसा होता है। बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा सीधा और आभासी होगा। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये रहा स्क्रीन पर। छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहा जाता है। बताइए। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो सियोकाइट्स कहते हैं छाया में पनपने वाले पौधों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number sixteen. Question number sixteen में आपसे पूछा गया है आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है। बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर ए परितारिका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seventeen. Question number seventeen में आपसे पूछा गया है पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं। बताइए राइट आंसर क्या होगा।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रंध्र रहते हैं। Option number B right answer हो जाएगा क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, वायुमंडल में सामान्यतः CO2 पाया जाता है, बताइए कितना पाया जाता है। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखता है, जो गोल भाग दिखता है वह किस प्रकार का गोल होता है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर डी चपटा इसका राइट आंसर हो जाएगा, चपटा हुआ गोल दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फेफड़े का आकार कैसा होता है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। फेफड़े का आकार शंकुआकार होता है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो त्वचा एक संयोजी ऊतक नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया है गोबर छत्ता किसके अंतर्गत आता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो गोबर छत्ता जो है मृत जीवी के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण कैसा होगा, बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो यह दर्पण समतल दर्पण कहलाएगा। Option number C right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 में देखिए क्या पूछा गया है, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होगा, बताइए। तो चलिए देख लेते हैं। तो समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब हमेशा काल्पनिक होगा। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर डी, ये सभी जैव प्रक्रम के अंतर्गत आते हैं। पोषण, उत्सर्जन और श्वसन, ये सभी जैव प्रक्रम के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर बी मिट्टी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, ये रहा स्क्रीन पर। ऑक्सीजन क्या है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑक्सीजन एक एंजाइम है, उत्प्रेरक का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, ये रहा स्क्रीन पर। लाल सड़ांध्र अर्थात रेड रॉट बीमारी निम्नलिखित में से किस पौधे को होती है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो गन्ना इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Red rot रोग बीमारी गन्ने में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, उत्तल लेंस की क्षमता कैसी होती है? बताइए क्या होगा आंसर। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। उत्तल लेंस की क्षमता जो है आपकी धनात्मक होगी। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 देख लेते हैं। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कौन नियंत्रित रहता है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ग्लूकोज की मात्रा इंसुलिन के कारण नियंत्रित रहती है। दोस्तों सारे क्वेश्चन एग्जाम में लास्ट ईयर पूछे गए हैं। अपना अपना स्कोर लास्ट क्वेश्चन तक ज़रूर शेयर करें कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं और कितना स्कोर आपने गेन किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 31 क्या पूछा गया है। भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो भोजन का पाचन आपकी उपचयन अभिक्रिया हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 32 क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 32 में आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्मजीव पोलियो तथा चेचक अर्थात चिकन पॉक्स जैसी गंभीर बीमारियों का कारण है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर डी विषाणु इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 क्या पूछा गया है आपसे। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होगा? बताइए राइट आंसर क्या है।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर कहलाएगा, option number C. Next question देखते हैं, question number thirty four. Question number thirty four में देखिए क्या पूछा गया है, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण क्या है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है अपवर्तन के कारण, option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty five. Question number thirty five में आपसे पूछा गया है, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र क्या है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर सी सेरिब्रम इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र सेरिब्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखाई देती है, इसका कारण क्या है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। पानी में डाली हुई छड़ी हमेशा टेढ़ी दिखाई देने का कारण अपवर्तन होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में आपसे पूछा गया है, मनुष्य के सूंघने की क्षमता को कौन नियंत्रित करता है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। मनुष्य के सूंघने की क्षमता को घ्राणेंद्रिय पालियां नियंत्रित करती हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में आपसे क्या पूछा गया है, एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो एक विशेष कार्य के करने वालों को, एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। Option number A right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। दर्पण की फोक, दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का क्या कहा जाता है, बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का द्वारक कहते हैं। Option number C right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ये रहा स्क्रीन पर। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी कहलाती है, बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली ड्यूरामीटर कहलाती है, option number C. Next question देखते हैं, question number forty one. Solar cooker में प्रयोग क्या किया जाता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा।
चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो सोलर कुकर में आपका अवतल दर्पण प्रयोग होता है। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 42, रोगियों के नाक कान गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करते हैं, क्या प्रयोग करते हैं बताइए। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर सी अवतल दर्पण इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 43, ये रहा स्क्रीन पर। जंग लगना डैश है, बताइए क्या कारण है जंग लगने का। तो इसका राइट आंसर देख लेते हैं। तो जंग लगना रेडॉक्स अभिक्रिया अर्थात ऑक्सीकरण और अपचयन का कारण है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 44, ये रहा स्क्रीन पर। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप 120/80 होता है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 45, हीरे का अपवर्तनांक क्या है बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं साथियों राइट आंसर क्या है। तो option number D right answer हो जाएगा। मैं सभी से कहना चाहूँगा आप अपना स्कोर टोटल नंबर में से क्या आया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा, जिससे हमें पता चल सके कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, ये रहा स्क्रीन पर। खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर सी सुक्रोज इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 में आपसे क्या पूछा गया है, एक श्याम पट रंग में काला क्यों दिखाई देता है, कारण क्या है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। क्योंकि वह सारे रंग अवशोषित कर लेता है और कोई भी रंग परावर्तित नहीं करता है, इसीलिए वह काला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है वह कौन सा दर्पण होता है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो उत्तल दर्पण लगा रहता है मोटर गाड़ी के चालक के सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 49, श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है। परिणति का मतलब खाद्य पदार्थ फिर क्या होते हैं श्वसन के पश्चात, ये पूछा गया है बताइए।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति आपकी विघटन होती है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 देख लेते हैं क्या पूछा गया है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 50 में आपसे पूछा गया है टॉर्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर बी संतृप्त प्रकाश पुंज टॉर्च से प्राप्त होगी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपसे पूछा गया है किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचती है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। पौधे रात में श्वसन लेते हैं, श्वसन करते हैं रात्रि में, तो उनके वातावरण उनके अंदर ऑक्सीजन कैसे पहुंचता है? तो वह पहुंचता है आपका विसरण के द्वारा। Option number B right answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी विसरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। सामान्य नेत्र की सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है? तो चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होता है, option number C. Next question देखते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है आपसे। ऊर्जा उत्पादन में ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः ग्लूकोज का उपयोग करती है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 54 क्या पूछा गया है आपसे। निम्नलिखित में से कौन सा एक धनयन नहीं है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। इनमें से कौन एक धनयन नहीं है, क्या होगा इसका राइट आंसर? चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो option number C sulphate ion एक घनयन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 55 में आपसे पूछा गया है नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया कैसे होती है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया जो है सिलियरी पेशियों द्वारा होती है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 56 में आपसे पूछा गया है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है क्या कहलाती है? बताइए।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो वह प्रक्रिया आपकी श्वासोच्छ्वास कहलाती है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 57, ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 57 में आपसे पूछा गया है किसी नेत्र का निकट बिंदु क्या है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा नज़दीक का आप नहीं देख सकते, अगर इससे नज़दीक आप देखेंगे तो आपको धुंधला दिखाई देने लगेगा और दूर बिंदु मानव के नेत्र का अनंत होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर सी टाइलिन जो है लार में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 59, ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा बुरा ऊष्मा परिचालक है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो सीसा जो है, ग्लास जो है ऊष्मा का बुरा परिचालक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 60, आंख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो आंख की पुतली आपकी परिवर्तक द्वारी की भांति कार्य करती है, परिवर्ती द्वारक की भांति कार्य करती है। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 61, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण कूटपाद के द्वारा होता है। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 62, सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु क्या है? तो दूर बिंदु क्या होता है? सामान्य मानव नेत्र का अनंत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 63, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? साथियों अपना स्कोर जो है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा कि आपने टोटल कितने क्वेश्चन किया और कितना आंसर आपका सही हुआ है। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है, सामान्य तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है शरीर का, तो इसका राइट आंसर है हाइपोथैलेमस में। Option number C right answer हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर 64 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 ये रहा स्क्रीन पर। सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर बी वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या पूछा गया है आपसे।
अधिकांश पुष्पी पादपों में चार गुरु बीजाणुओं में से कार्यशील और अल्प अपविकसित गुरु बीजाणुओं का अनुपात क्या होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो एक अनुपात तीन, वन रेशियो थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। मनुष्य में ऐच्छिक गतिविधियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण सेरिब्रम के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67, कौन रंग है जिसका खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाल रंग होता है खतरे के सिग्नल में प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 68 ये रहा स्क्रीन पर। मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो रिलैक्सिन इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69, किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो किलोवाट घंटा जो है आपका ऊर्जा का मात्रक है, option number B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 70, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 71, विद्युत बल्ब का फिलामेंट कैसा होता है? बताइए किसका बना होता है। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो टंगस्टन का बना होता है, option number C. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 72, सभी जटिल प्राणियों का शरीर केवल डैश प्रकार के आधारभूत ऊतकों से बना होता है। बताइए कितने प्रकार के ऊतकों से बना होता है। तो आंसर देख लेते हैं। तो चार प्रकार के ऊतकों से बना होता है, option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन से सूक्ष्मजीवी पोलियो तथा चेचक जैसी गंभीर बीमारियों का कारण होते हैं? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जंग लगना किसका उदाहरण है? तो जंग लगना ऑक्सीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है, option number C right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक घनयन नहीं है? तो सल्फेट आयन जो है वह धनयन नहीं है। तो दोस्तों ये थे आपके सामने क्वेश्चंस जो लास्ट ईयर एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे गए थे। आप अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करिए कि आपने टोटल कितना स्कोर किया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियोस की लिंक को अपने दोस्तों को भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन क्लिक कर दें, जिससे आगे आने वाले नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ में। अपना स्कोर ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।